हेलो दोस्तों, मैं डॉक्टर धनंजय चव्हाण, dermatologist, cosmetologist and hair transplant surgeon, clear skin and hair MD Pune. भाइयों, मैंने ऑलरेडी finasteride और उसके hair loss treatment, उसके यूजेस, इसके बारे में या उसके साइड इफेक्ट्स के बारे में वीडियोस बनाए हैं। Finasteride hair loss control करने में कैसे काम करता है, उसके कुछ जो कुछ साइड इफेक्ट्स है वो है क्या है, इसके बारे में हमने ऑलरेडी डिस्कस किया है। अगर आपको उसके बारे में कुछ जानना है तो आप ऊपर दिए हुए लिंक पे जाके उसे देख सकते हो। बहुत सारे लोग finasteride के साथ dutasteride ये ड्रग के बारे में भी जानना चाहते हैं, क्योंकि ये दोनों भी ड्रग hair loss treatment में यूज किए जाते हैं, pattern hair loss में यूज किए जाते हैं। कुछ लोग मेल पैटर्न बाल्डनेस को कंट्रोल रखने में dermatologist ने प्रिस्क्राइब किया हुआ finasteride तो खाते ही है, लेकिन कुछ लोग ओरली dutasteride भी ले रहे हैं अपने hair loss को कंट्रोल करने में, pattern hair loss control करने में। Finasteride, dutasteride ये दोनों भी मेडिसिन hair loss management में यूज होते हैं, pattern hair loss में यूज होते हैं, गंजेपन में यूज होती है। इसकी वजह से बहुत सारे लोग कंफ्यूज है कि क्या मैं finasteride खाऊं या dutasteride खाऊं। उनको ये समझ में नहीं आ रहा है कि finasteride लेना चाहिए या dutasteride लेना चाहिए। बहुत सारी इंफॉर्मेशन, कंफ्यूजिंग इंफॉर्मेशन अवेलेबल है। बहुत सारे लोग हमारे यूट्यूब चैनल पे पूछ रहे कि सर मैं finasteride खाऊं या dutasteride खाऊं, दोनों में हालांकि क्या डिफरेंस है ये लोग जानना चाहते हैं। आप सबको इस बारे में एजुकेट करने के लिए मैं ये वीडियो बनाने जा रहा हूं। इस वीडियो में हम finasteride और dutasteride में क्या डिफरेंस है इसके बारे में चर्चा करेंगे। Finasteride और dutasteride ये दोनों भी मेडिसिन्स मेल पैटर्न लॉस में, गंजेपन में, बाल्डनेस में, टक्कल में यूज किए जाते हैं। जैसे कि हम सबको पता है कि DHT यानी dihydrotestosterone is main culprit in male pattern hair loss. Baldness में DHT ये मेन कल्प्रिट है। हमारे बॉडी में जो टेस्टोस्टेरोन रहता है वो एक एंजाइम जिसे फाइव अल्फा रिडक्टेज बोलते हैं उसके द्वारा DHT में कन्वर्ट हो जाता है और ये DHT hormone हमारे बालों का मिनिएचराइजेशन यानी थिनिंग करता है, शॉर्टनिंग करता है और हमारी समझो शॉर्टनिंग थिनिंग यानी हमारे हेयर फॉलिकल में समझो तीन बाल है तो उसमें से एक झड़ जाता है, दो बाल बचते हैं, दो में से फिर एक झड़ जाता है, एक ही बचता है। इसकी वजह से धीरे धीरे फॉलिकल एम्प्टी हो जाती है और बाल्डनेस बढ़ता है। ये routine process you know. Testosterone DHT में कन्वर्ट टाइप टू फाइव अल्फा रिडक्टेज की वजह से होता है। Oral finasteride type two five alpha reductase को इनहिबिट यानी ब्लॉक करने का काम करता है। Finasteride almost 65 to 70% DHT को ब्लॉक करता है। Oral finasteride टाइप टू में काम करता है। Oral dutasteride टाइप वन और टाइप टू ये दोनों फाइव अल्फा रिडक्टेज को ब्लॉक करने का काम करता है, इसलिए मोर देन 90% डीएचटी ब्लॉक हो जाता है ड्यूटास्टेराइड से। इसलिए ड्यूटास्टेराइड के result male pattern hair loss में फिनास्टराइड से भी ज्यादा पाए गए हैं, ये प्रूव्ड है। दोनों के कंपैरेटिव स्टडी में ड्यूटास्टेराइड ज्यादा इफेक्टिव पाया गया है, लेकिन ये दोनों मेडिसिन की हाफ लाइफ टोटल अलग है। यानी कि हमारे बॉडी में कोई भी मेडिसिन यानी हाफ लाइफ यानी क्या रहता है, कोई भी मेडिसिन ले लिया तो उसका कॉन्सेंट्रेशन एक स्पेसिफिक टाइम के लिए रहता है, उसके बाद वो मेडिसिन हमारे ब्लड से कंप्लीटली वॉश आउट हो जाता है। इसे हाफ लाइफ यानी उसमें ओरल फिनास्टराइड का half life six to eight hours रहता है, उसके बाद वो धीरे धीरे उसके एक्शन कम हो जाते हैं, वॉश आउट हो जाता है। लेकिन ओरल ड्यूटास्टेराइड का हाफ लाइफ चार हफ्ते रहता है, फोर वीक रहता है। इसकी वजह से ड्यूटास्टेराइड हमारे ब्लड से पूरी तरह से निकालने के लिए, निकलने के लिए फिनास्टराइड से ज्यादा टाइम लगता है। ये मेन डिफरेंस है। Hair loss management में फिनास्टराइड वन मिलीग्राम डेली लेने के लिए बोला जाता है डॉक्टर ने, लेकिन ड्यूटास्टेराइड के बारे में अभी कुछ भी कोई भी फिक्स स्टैंडर्डाइजेशन नहीं हुआ है। कहीं पे डॉक्टर dutasteride point five milligram dutasteride daily एक लेने को बोलते हैं, कुछ लोग ये महीने के लिए ले लो, फिर अल्टरनेट डे करो, एक दिन आड़ करो, फिर हफ्ते में दो बार ले लो, ऐसे बहुत सारे चेंजेस डॉक्टर करते हैं। कुछ डॉक्टर dutasteride point five milligram daily रोज प्रिस्क्राइब करते हैं, रोज खाना पड़ेगा। देखिए फिनास्टराइड और ड्यूटास्टेराइड ये दोनों ड्रग प्रोस्टेट एनलार्जमेंट जिसे इसके लिए वाइडली यूज किए जाते हैं। इसके लिए इसका इन्वेंशन हो गया। फिनास्ट्राइड ड्रग ये हेयर लॉस मैनेजमेंट में बहुत सालों से यूज कर रहे हैं। Finasteride 1 milligram drug hair loss management के लिए US FDA ने 1997 में ही अप्रूव किया है, लेकिन ड्यूटास्टेरॉइड 2001 में US FDA ने सिर्फ प्रोस्टेट एनलार्जमेंट के लिए ही अप्रूव किया है। हेयर लॉस मैनेजमेंट के लिए ड्यूटास्टेरॉइड ये US FDA approved नहीं है। फिनास्ट्राइड एक पुराना ड्रग है, बहुत दिन से यूज कर रहे हैं, इसके कारण वो ड्यूटास्टेरॉइड से ज़्यादा डीपली, थरली और साइंटिफिकली स्टडी हो गया है, हुआ है। इसलिए फिनास्ट्राइड के इफेक्टिवनेस कैसे काम करता है, उसके साइड इफेक्ट्स क्या है, लॉन्ग टर्म के इफेक्ट्स क्या है, इसके बारे में ड्यूटास्टेरॉइड से ज़्यादा पता है। इसलिए फिनास्ट्राइड हेयर लॉस मैनेजमेंट में ड्यूटास्टेरॉइड से ज़्यादा यूज किया जाता है। Dutasteride के side effects and long term effects के बारे में जो भी स्टडीज हो गए हैं वो स्मॉल सैंपल साइज डाटा पे किए गए हैं। Dutasteride के इफेक्टिवनेस के बारे में जो भी स्टडीज हुए हैं उसमें ऐसे पाया है कि वो फिनास्टराइड से भी ज्यादा इफेक्टिव हो सकता है। ये हेयर लॉस कम करता है, हेयर लॉस का थिकनेस एंड डेंसिटी इंप्रूव करने में भी ये यूजफुल है। लेकिन ये सारे शॉर्ट स्टडीज शॉर्ट टर्म के लिए छः महीना एक साल के लिए किए गए, इसीलिए उसके बारे में ज़्यादा रिसर्च पब्लिकेशन हेयर लॉस के बारे में अवेलेबल नहीं है और ये US FDA ने अप्रूव भी नहीं किया। ड्यूटास्टेरॉइड के लॉन्ग टर्म किए हुए कोई भी स्टडीज अभी ज़्यादा अवेलेबल नहीं है। ड्यूटास्टेरॉइड और फिनास्ट्राइड के साइड इफेक्ट्स के बारे में अगर देखेंगे तो ड्यूटास्टेरॉइड का ज़्यादा हाफ लाइफ होने के कारण और वो ऑलमोस्ट देखिए मोर देन 90% DHT block करने की वजह से जो भी पेशेंट ड्यूटास्टेरॉइड लेते हैं उनमें उसके साइड इफेक्ट फिनास्ट्राइड से कुछ ज़्यादा होने के आसार है थ्योरेटिकली। हालांकि ये साइड इफेक्ट फिनास्ट्राइड dutasteride के ड्रग कंटिन्यू करने पे रिवर्स भी हो जाते हैं, सेफ ड्रग है। लेकिन dutasteride और finasteride में सिर्फ इतना ही फर्क है कि finasteride hair loss management के इफेक्टिवनेस के बारे में ज़्यादा रिसर्च किया हुआ, स्टडी किया हुआ ड्रग है, इसलिए उसका यूज ज़्यादा हो रहा है। यानी टू कंक्लूड, आप कौन सा ड्रग यूज करें, फिनास्ट्राइड या dutasteride? मैं सिर्फ यही कहना चाहूंगा कि फिनास्ट्राइड या dutasteride ये दोनों भी मेडिसिन के सिमिलर इफेक्ट्स है, दोनों भी टेस्टोस्टेरोन को DHT में कन्वर्ट होने से रोकते हैं, दोनों भी हेयर लॉस मैनेजमेंट में यूज किए जाते हैं, दोनों का भी इफेक्ट प्रूवन है, दोनों भी जो कोई साइड इफेक्ट है वो रेयर है, दोनों मेडिसिन कुछ एडवांटेजेस है, कुछ डिसएडवांटेजेस है, लेकिन फिनास्ट्राइड पुराना ड्रग होने के बारे में उसके इफेक्टिविटी, सेफ्टी के बारे में साइंटिफिक डाटा ज़्यादा अवेलेबल है। ड्यूटास्टेराइड नया ड्रग होने के कारण उसके इफेक्टिवनेस के बारे में कम डाटा अवेलेबल है या यूएस एफडीए अप्रूव्ड नहीं है, इसीलिए फिनास्ट्राइड हेयर लॉस में ड्यूटास्टेराइड से ज़्यादा यूज किया जाता है। पर कुछ पेशेंट में फिनास्ट्राइड से ड्यूटास्टेराइड ज़्यादा इफेक्टिव पाया गया है। हम कुछ फिनास्ट्राइड नॉन रिस्पॉन्सिव और रेजिस्टेंट पेशेंट में ड्यूटास्टेराइड यूज कर रहे हैं और उनमें अच्छे रिजल्ट भी आए हैं। फिर भी अगर नियर फ्यूचर में अगर ड्यूटास्टेराइड के बारे में और डिटेल स्टडी होता है तो वो भी हेयर लॉस मैनेजमेंट में रूटीनली ड्यूटास्टेराइड प्रिस्क्राइब किया जा सकता है। अभी तो ड्यूटास्टेराइड कुछ क्लिनिक्स में ऑफ लेबल यूज किया जाता है और आ, कुछ देश उसमें भी किया जाता है। देखिए, मैंने फिनास्ट्राइड और ड्यूटास्टेराइड के बारे में आपको एजुकेट करने की कोशिश की है, फिर भी आपको कोई शंका है, कुछ डाउट्स है तो आप हमें इस कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। मैं और मेरी डॉक्टर की टीम इसका आंसर देने की, जल्द से जल्द आंसर करने की कोशिश करेंगे। ड्यूटास्टेराइड जो ड्रग है वो बहुत सारे देशों के एफडीए ने अप्रूव किया है। अभी जापान में अच्छी तरह से यूज कर रहे हैं, साउथ कोरिया में यूज कर रहे हैं और बहुत सारे डॉक्टर्स यूज कर रहे हैं और वो इफेक्टिव पाया गया है। किंबहुना बहुत सारे फिनास्ट्राइड लोगों में फिनास्ट्राइड जब इफेक्टिव नहीं होता तो हम लोग ड्यूटास्टेराइड चालू करके देखते हैं, उनमें अच्छी तरह से ये यूजफुल पाया गया है। तो फिनास्ट्राइड लेना है या ड्यूटास्टेराइड लेना है, इसका जो कोई निर्णय रहेगा ये आप नहीं लेना। फिनास्ट्राइड या ड्यूटास्टेराइड जो भी लेना है ये आपका डॉक्टर तय करेगा, dermatologist है वो तय करेगा कि आपको फिनास्ट्राइड देना है या dutasteride देना है। आप खुद कोई भी निर्णय मत ले लो, क्योंकि ये ड्रग के बारे में बहुत सारी उल्टी सीधी बातें फिनास्ट्राइड और मिनोक्सिडिल के बारे में इंटरनेट पे अवेलेबल है। अगर कुछ कम ज़्यादा हो जाता है तो you will lose your confidence और अननेसेसरी वो साइड इफेक्ट्स के बारे में सोचते बैठेंगे। इसके बारे में मैंने डिटेल इंफॉर्मेशन मेरे पहले वाले वीडियोस में, फिनास्ट्राइड वाले वीडियोस में दे दी है।
वो फिर एक बार देखिए, दोनों के साइड इफेक्ट लगभग सिमिलर है, उस, उसमें ज्यादा फर्क नहीं है। तो आप फिनास्ट्राइड लेना या ड्यूटास्टेराइड लेना, इसका तय आप नहीं करोगे, लेकिन फिनास्ट्राइड से ड्यूटास्टेराइड और अच्छा ड्रग है। इसके बारे में आपके dermatologist को निर्णय लेने दो। आपके बाल अच्छे रहे, तंदुरुस्त रहे, बाल्डनेस न हो सके, ये आशा मैं रखता हूं। धन्यवाद। Thank you.